हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं इंद्रजीत और आप लोगों का मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करेंगे NCRTC राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र परिवहन निगम। आज हम ओ एंड एम वैकेंसी की बात करेंगे, जिसका जो एग्जामिनेशन पैटर्न है वह जारी हो चुका है। माइनस मार्किंग रहेगी या नहीं रहेगी, सिलेबस क्या होगा, ओके, किस क्वालिफिकेशन में क्या पूछा जाएगा फ्रेंड्स, सारा कुछ इस वीडियो में आपको मिलने वाला है। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करते हैं। तो इस वेबसाइट की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है, आप वहां जाकर आप अच्छे से अपना सिलेबस यानी कि एग्जामिनेशन पैटर्न देख सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, जैसे आप यह वेबसाइट ओपन करेंगे या फिर आप गूगल किसी भी ब्राउज़र में टाइप कर सकते हैं N C R T C dot in, यह इसकी वेबसाइट है फ्रेंड्स। और यहाँ टाइप करेंगे तो कुछ इस प्रकार से यह ओपन होगी, या फिर डिस्क्रिप्शन में भी मैंने लिंक दे रखी है, आप वहाँ जाकर इसे ओपन कर सकते हैं। जैसे आप लिंक ओपन करेंगे तो देखिए करियर वाला ऑप्शन आता है, इस ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। ठीक है फ्रेंड्स, देखिए फ्रेंड्स, मैं करियर वाले ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ और यहाँ से आपको दिखाऊंगा एग्जामिनेशन पैटर्न download करके। ओके, और क्या पूछा जाएगा सारा कुछ इस वीडियो में आपको मिलने वाला है। तो चलिए फ्रेंड्स, करियर वाले ऑप्शन पर जैसे मैं क्लिक करता हूं तो कुछ इस प्रकार से ओपन होता है। ओके, यहाँ पर अब क्लिक हो रहा है friends, job title O and M vacancy. Okay friends, यहाँ पर शो हो रहा है ओ एंड एम वैकेंसी और इस पर आप क्लिक कर देना है। ओके, इस वाले ऑप्शन पर जैसे मैंने क्लिक किया है तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर इसका एग्जामिनेशन पैटर्न है, यहाँ बीस नौ दो हज़ार इक्कीस को अपलोड कर दिया गया है। फ्रेंड्स, आज ही के दिन अभी जस्ट तुरंत इसका एग्जामिनेशन पैटर्न अपलोड किया है और इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करके आपको एग्जामिनेशन पैटर्न download करना है। और क्या पूछा जाएगा, okay friends, multi choice question रहेंगे, माइनस मार्किंग रहेगी या नहीं रहेगी, सारा कुछ इसमें आपको मिलने वाला है फ्रेंड्स। तो चलिए फ्रेंड्स, इस लिंक पर जाकर आपको क्लिक करना है और यहाँ से आपको एग्जामिनेशन पैटर्न download करना है। तो चलिए फ्रेंड्स, यहाँ पर क्लिक कर दीजिए। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने जो एग्जामिनेशन पैटर्न है वह डाउनलोड कर लिया है। आप भी इसी प्रकार से आप अपना एग्जामिनेशन पैटर्न download करें और उसे सबसे पहले आप अच्छे से उसे रीड कीजिएगा। ओके, यहाँ पे देखिए एग्जामिनेशन पैटर्न, और इस पैटर्न में देखेंगे सबसे पहले पोस्ट शो हो रही है, qualification, examination pattern, multiple choice question. Okay, यहाँ पर आपको पूछे जाने वाले multiple choice question. Okay, question रहेंगे और चार ऑप्शन रहेंगे।
अब देखिए यहाँ पोस्ट की बात करते हैं। अब जिस भी पोस्ट में फॉर्म फिलअप कर रहे हैं, जैसे आप मैकेनिकल में फॉर्म फिलअप करेंगे तो यहाँ पर थ्री ईयर डिप्लोमा रहेगा इंजीनियरिंग, और इसके लिए रहेगा फ्रेंड्स सौ क्वेश्चन पूछे जाएंगे और माइनस मार्किंग रहेगी, यानी नेगेटिव मार्किंग। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पर सेकंड पोस्ट है इलेक्ट्रिकल, इसकी क्वालिफिकेशन है friends three year diploma engineering. Okay, इसके लिए भी सीबीटी एग्ज़ाम जो रहने वाली है उसमें आपको हंड्रेड क्वेश्चन आने वाले हैं। ओके, और आपको यहाँ पर भी अब नेगेटिव मार्किंग रहने वाली है। ओके, इलेक्ट्रॉनिक्स वालों के लिए भी इलेक्ट्रॉनिक्स डिप्लोमा वाले हैं। ओके, इन, इनके लिए भी यही पैटर्न है फ्रेंड्स, सौ क्वेश्चन पूछे जाने वाले और माइनस मार्किंग इनके लिए भी रहेगी। यहाँ पे बारी बारी कर अपना जो पोस्ट है देख लीजिएगा क्वालिफिकेशन के हिसाब से। टेक्निकल की पोस्ट है फ्रेंड्स यहाँ पर इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रिशियन, यहाँ पर I T N C V T S C V T trade के लिए, तो यहाँ पर भी उनका भी पैटर्न सेम रहेगा फ्रेंड्स। यहाँ पर उनके सौ क्वेश्चन रहेंगे और यहाँ पर भी उनकी माइनस मार्किंग रहने वाली है। ओके, यहाँ पर देख लीजिएगा फ्रेंड्स, छः से दस तक की जो पोस्ट है वो I T वालों के लिए है फ्रेंड्स। यहाँ पर उनको लिए पूछा क्या क्या जाने वाला फ्रेंड, आप देखते हैं यहाँ पर जो पूछे जाने वाला है सामान्य मैथ्स, सामान्य knowledge, okay general knowledge, okay सामान्य ज्ञान, और यहाँ पर general science, okay maths, reasoning, okay English के भी क्वेश्चन आने वाले, हिंदी के भी क्वेश्चन आने वाले और सामान्य जो कंप्यूटर के वहाँ भी आने वाले हैं। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पे जो शो हो रहा है इन इसी में से आपको पूछा जाने वाला है। ओके, और आप जो सीबीटी एग्ज़ाम में अगर आप पास कर लेते हो तो आपकी एग्ज़ाम होगी डोमेन नॉलेज की। ओके, इसका भी पैटर्न जारी हो जाएगा फ्रेंड्स। वो सीबीटी एग्ज़ाम के बाद आपकी सेकंड एग्ज़ाम होगी और उसके बाद ही आपको ज्वाइनिंग लेटर दिया जाएगा। यहाँ पर इलेवेंथ पोस्ट है friends, station controller, train operator, traffic controller की। इसमें three year diploma electrical, electronics, okay, और इसमें BSc physics, chemistry, maths वाले अप्लाई कर सकते हैं। ओके, कंप्लीट होना डिग्री आपकी। और यहाँ पे जो सिलेबस दे रखा है फ्रेंड्स, जनरल एप्टीट्यूड, सामान्य ज्ञान जो, ओके, यहाँ पर इसके इनके लिए भी टोटल सौ क्वेश्चन रहेंगे और इनके लिए भी माइनस मार्किंग रहने वाली है फ्रेंड्स। ठीक है फ्रेंड्स, आप इस प्रकार से अपना सिलेबस डाउनलोड कीजिएगा और सिलेबस में चेक कीजिएगा कि आपको क्या पूछा जाने वाला है। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you friends.